जैसे जैसे बैंकों में ग्राहक के लिए सुविधाय बढ़ रही है वैसे जैसे फ्रॉड जैसी समस्याय उपन हो रही है। आज हम आपके साथ एक बेहत खास टॉपिक के साथ आये हैं चेक फ्रॉड। जी हां चेक फ्रॉड के नाम से आजकल आप बहुत से किस्से सुनते होंगों कभी कोई आम रखती के साथ यह गटना हो जाती है तो कभी कोई व्यापारी इसका शिकार हो जाता है। आज इस वीडियो से हम आपको कुछ ऐसे टिप्स बताएंगे जिससे आप चेक फ्रॉड से बच सकें। हर एक टिप को सही से फॉलो करें और अपने पैसों को सुरक्षित रखें। पहला है करेक्ट नेम ओफ पेई। सबसे पहले इस बात पर ध्यान दें कि आप जिसके नाम का चेक लिख रहे हैं, उसका नाम एकदम सही लिखें। यानि कि अकाउंट होलडर नेम सही होना चाहिए। दूसरा है करेक्ट स्पेलिंग ऑफ तपेई। चेक पर account holder के name की spelling सही लिखी होनी चाहिए, तीसरा है right account pay with two cross line, आपका जो check है जिसमें आप cash withdrawal नहीं करना चाहते हैं, तब आप उसमें corner, check के बीच या फिर check के नीचे कहीं A, C, P, E लिख दें, इस तरह से, इसके लिए आपको दो लाइने खीचनी हैं, उसके बीच ले लिखन हैं ये, ऐसा लिखने से फाइदा ये होगा कि आपके check से कोई पैसा नहीं निकाल सकता है, जिसके नाम से check issue है, पैसा उसी के account में सीधा transfer किया जाए, अब चौती चीज़ है no overwriting, यानि कि check लिखते समय इस बात का खास ख्याल रखें कि check में overwriting और alteration ना हो, नहीं तो आपका check bounce हो सकता है, फिर अगली चीज़ है कि check भरते समय इस बात पर भी ध्यान दें कि आप जितने amount का check बना रहे हैं, उतना पैसा आपके account में अवश्य है, अगली चीज़ है कि check पर amount लिखते समय नमबर और शब्द दोनों की जाच अवश्य करें, यानि कि आप शब्दों में जो amounts लिख रहे हैं और number में जो लिख रहे हैं, वो match करना चाहिए, ऐसा ना हो कि आपने number में कुछ और लिखा है और शब्दों में कुछ और लिखा है, उधारन के तौर पर जैसे आपने यहाँ पर लिख दिया 10,000 और words में लिख दिया 10,000 और तो ये बिलकुल सही होना चा ध्यान दे, जब आप चेक लिखते हैं, उस चेक की validity तीन महीने की होती है, यदि आपने महीना, साल या तारीख गलत लिख दी तो चेक की validity तीन महीने तक ही रहेगी, जिससे आपका चेक बाउंस हो सकता है, जब भी चेक लिखें तो ध्यान से लिखें, क्योंकि तीन महीने बाद आपका चेक बेकार हो जाएगा, और इसका payment नहीं होगा, इसका अगली बात जो महत्वबून बात है वोगा है, कि fraud से बचने का एक और तरीका है, कि जब भी आप चेक लिखें, तो इस बात का ध्यान दे कि आप अधिक space ना दे, जिससे कोई अपनी मर्जी से कुछ ल लाइन खीज़ दे, जहां amount खत्म हो उसके आगे only लिख दे, और उसके बाद line भी खीज़ दे, जहां पर आप amount figure में लिख रहे हैं, वहां पर भी ध्यान दीजेगा कि amount figure से पहले कोई space ना छूटे, और बाद में भी line अवश्या है, इसके बाद आता है कि correct signature, मतलब कई बार हम अपने signature अलग-अलग कामों के लिए नए नए तरीकों से करते हैं, लेकिन इस बात का खास ख्याल रखें कि जब भी आप किसी bank में कोई signature करते हैं, तो उसे एक जैसा ही है, मतलब आपने 2-3 bank में अपना account खुलवा है, तो आपको ध्यान देना होगा कि आपके किस bank में किस style से signature है, यदि एक ही bank account है, तब भी आपको ध्यान देना होगा कि आपके style में signature कर रहे हैं, अब अगली बात यह है कि चेक में अक्सर आपने देखा होगा कि एकदम नीचे सफेद रंग की पट्टी होती है, जिसमें कुछ नंबर लिखे होती है, याद रखें, इस सफेद प आपको ACPEE नहीं लिखना है, यदि आप खुद जा रहे हैं cash निकालने, तो check पर अपने नाम की जब़े self लिख लिजिए, और अगर कोई और जा रहा है cash निकालने, तब उनका नाम लिख लिजिए, और check के पीछे अपने signature कर लिए, यदि आपके current account है, जब भी आपकी checkbook आ आपने आते ही, सबसे पहले उस पर ये मोहर लगवाले, जिससे कोई भी आपके checkbook को गलत समाल ना कर पाए, एक बात आप, आपके हाथ में checkbook आते ही, आप check करें कि serial number पूरे checkbook में, किस number से किस number तक serial number है आपके checkbook में, ऐसा ना हो कि जब आपको checkbook दी गई है, तो उसमें अन record slip दी जाती है, उसमें रखें, क्योंकि ये भविश्य में आपको accounting में कामा सकता है, तभी आपको किसी check का stock payment करना है, उसमें भी कामा है, इसलिए जब भी बढ़ चेक लिखें, तो checkbook की recorder slip में जरूर राइक करते हैं, तो दोस्तों, इन tips को follow कर आप check fraud से आसानी से बच सकते आपके बिजनस का सचा साथी